नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel DEAR GURUJI पर। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस सेशन को, आज की इस क्लास को। जितने लोग यहाँ पर पहली बार जुड़ रहे हैं, ये हमारा Telegram ग्रुप है, ज्वाइन कर लीजिए। इंस्टाग्राम पे जो है फॉलो कर लीजिए। डेली बेसिस पर जो आपको इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट जो मटेरियल्स हैं, मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ। तो यहाँ पर जो है आप लोग जुड़ सकते हैं, जुड़ करके अपनी जो क्लासेज हैं देख सकते हैं, ले सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को एक बहुत ही बेहतरीन लाइन के साथ, बहुत ही बेहतरीन शब्दों के साथ कि जीवन की जो हर समस्या होती है ट्रैफिक की लाल बत्ती की तरह होती है। यदि हम थोड़ी देर प्रतीक्षा कर लें तो वो हरी हो जाती है। धैर्य रखें, प्रयास करें, समय बदलता ही है। ठीक है, तो कभी-कभी कुछ चीज़ें देर से प्राप्त होती हैं, तो उसके लिए आप लोग थोड़ा धैर्य रखो, पेशेंस रखो। जैसे आप लोग कहते हो सर मुझे मैथ समझ में नहीं आता, थोड़ा सा प्रैक्टिस करो, वो भी आ जाएगा। जो चीज़ नहीं समझ में आती है थोड़ा उस पर प्रैक्टिस करो, प्रयास करो, वो भी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। ठीक है, जितनी भी समस्याएं होती हैं बिल्कुल ट्रैफिक की उस लाल बत्ती की तरीके से होती है, जो थोड़ी देर प्रतीक्षा करने के बाद आपको आ, हरी बत्ती जली जाती है और उसका रास्ता मिल जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके अलावा हमारा जो एप्लीकेशन है DEAR GURUJI ऑफिशियल ऐप, इस ऑफिशियल ऐप को जो है ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर जो है एक नया जो अपडेट था वो आ चुका है, वीकली टेस्ट वाला। ठीक है, वीकली टेस्ट वाला अपडेट आ चुका है और वो जैसे आज जो है क्या है भाई, आज थर्सडे हो गया है। ठीक है, कोशिश करेंगे मैं आज शाम तक ही एक टेस्ट आप सभी का कंडक्ट करवा सकूँ पाँच बजे के आसपास, तो उसके लिए प्रिपेयर रहिएगा, तैयार रहिएगा। और वैसे आपका डेली संडे को, ठीक है, एक टेस्ट आपका संडे को चलेगा ही चलेगा डेली, जो आपका फुल होगा। और मैं कोशिश करूँगा जो वीकली टेस्ट है उसी में मैं आपको और भी जो टेस्ट हैं प्रोवाइड करूँगा डेली बाय डेली, बिल्कुल फ्री में। तो ये एप्लीकेशन जो है ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को, आज के इस क्लास को। नीचे इसका लिंक दिया गया है, डाउनलोड डाउनलोड जरूर कीजिएगा। आज का जो पहला क्वेश्चन देखिए आपके सामने यहाँ पर ये रहा। क्या कह रहा है भाई क्वेश्चन, थोड़ा सा यहाँ पर कट रहा होगा अभी, ठीक है। क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य जो है असम से संबंधित है? कई बार मैंने आपको पढ़ाया भाई, असम से संबंधित यहाँ पर नृत्य कौन सा हो जाएगा? नौटंकी, अपने उत्तर प्रदेश का भाई। असम की बात करते हैं तो यहाँ पर बिहू, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिहू साथियों जो आपका असम का नृत्य है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका दिया गया है सी वाला, ये सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा गरबा की अगर हम बात करते हैं भाई, गरबा जो दिया गया है, गरबा नृत्य जो है बेसिकली आपका कहाँ का है? गरबा गुजरात में होता है। कथकली जो आपका केरला का शास्त्रीय नृत्य है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये पॉइंट याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा भाई भारत निम्नलिखित में से किस संगठन का सदस्य नहीं है? चार ऑप्शन आपके दिए गए भैया, किस संगठन का जो आपका सदस्य भारत नहीं है? दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन राष्ट्रकुल दिया गया, जी ट्वेंटी है, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन है, किसका जो आपका नहीं है? तो चार नंबर क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर देखा जाए तो भारत जो है दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन, जिसको हम लोग आसियान के नाम से जानते हैं, इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं भाई? आसियान के नाम से जानते हैं। तो इससे जो इसका संबंध नहीं है, तो ये पॉइंट याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला साथियों करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल सही बात है। आसियान की बात करते हैं, इसमें मलेशिया है, फिलीपींस है, वियतनाम है, सिंगापुर है, कंबोडिया है, कई सारे आपके हैं, बट यहाँ पर ये नहीं है। अगला क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में इक्यावन गेंदों में 103 रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला बताइए कौन थी भाई? टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में इक्यावन गेंदों पर 103 रन बनाने वाली जो आपकी पहली भारतीय महिला जो आपकी कौन थी? Who is the first Indian women to score 103 run? ठीक है, अंजलि भागवत, हरमनप्रीत कौर, अंजू बारबी जॉर्ज या अनुराधा बिस्वाल। यहाँ पर सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर आठ की अगर हम बात करते हैं तो बच्चे इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो सकता है? ध्यान से अगर इस प्रश्न को देखेंगे तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो सकता है भाई? आपका काफ़ी लोग के जवाब भी हरमनप्रीत कौर, बिल्कुल सही बात है, हरमनप्रीत कौर साथियों यहाँ पर जो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, जितने भी साथियों ने यहाँ पर जवाब दिया ऑप्शन नंबर बी वाला हरमनप्रीत कौर, वो लोग यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अंग अप्रयुक्त या क्षतिग्रस्त बिंबाणु को हटाने में सक्षम है भाई? कौन सा अंग जो है अप्रयुक्त या क्षतिग्रस्त बिंबाणु को हटाने में जो आपका सक्षम है? तो इसका सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? चलिए फटाफट जवाब जो देते हुए चलेंगे जितने भी लोग यहाँ पर जुड़े हुए हैं। ठीक है, इसके बाद एक और क्लास चलेगी, उसमें भी जुड़ने का प्रयास कीजिएगा बच्चा। तो यहाँ पर देखिए दिल्ली काफ़ी लोग के जवाब आ रहे हैं, ठीक है, बट यहाँ पर बिल्कुल सही बात है, दिल्ली जितने लोगों ने जवाब दिया, क्वेश्चन आपका पहले भी हो चुका है, पहले भी करवाया जा चुका है, तो दिल्ली साथियों यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, जितने भी साथियों ने यहाँ पर दिल्ली जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है। गुलाब सोना मिश्र धातु में सोने के अलावा कौन सा धातु होता है सम्मिलित? गोल्ड रोज की बात हो रही है, तो यहाँ पर सभी लोग बताते हुए चलिएगा भाई गुलाब सोना रोज गोल्ड की या गोल्ड रोज जो भी कह सकते हैं, इसमें आपका क्या क्या होता है? तो साथ ही याद रखिए जो गुलाब सोना होता है जिसको रोज़ गोल्ड बोलते हैं, रोज गोल्ड, इसकी अगर हम बात करते हैं तो बच्चे याद रखिएगा इसमें सोना और तांबे का मिश्रण होता है। सोना के साथ किसका मिश्रण होता है भाई? तांबे का मिश्रण होता है। तो ऑप्शन नंबर डी साथियों यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर कह रहा है कि मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय डॉट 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 में स्थित है भाई। क्वेश्चन नंबर आपके यहाँ पर देखिए चौदह दिया गया है, मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय जो आपका कहाँ पर अवस्थित है भाई? तो यहाँ पर जो है साथियों इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर चौदह की अगर हम बात करते हैं तो चौदह नंबर क्वेश्चन का जो सही उत्तर है आपका क्या हो सकता है भाई? गोरखपुर, हस्तिनापुर, आजमगढ़, मऊ। तो यहाँ पर मदन मोहन मालवीय की बात करते हैं बच्चा, तो यहाँ पर गोरखपुर काफ़ी लोग के जवाब जो है आ रहे हैं भाई, काफ़ी सारे साथियों के जवाब देखिए यहाँ पर गोरखपुर आ रहे हैं, तो बिल्कुल सही बात है भाई, ऑप्शन नंबर जो इसका ए दिया गया है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कहाँ पे अवस्थित है भाई आपका? माफ़ कीजिएगा भाई, गोरखपुर में जो आपका अवस्थित है। क्लियर है।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया, ध्यान से देखिएगा और सभी लोग यहाँ पर जवाब जो देने का प्रयास कीजिएगा। उत्तर प्रदेश लोकसभा में सीटों का योगदान कितना है, ये भी कई बार आपको जो है पढ़ाया गया भाई। उत्तर प्रदेश लोकसभा में जो सीटों का योगदान जो आपका कितना है, फटाफट जवाब जो है देते हुए चलेंगे। इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर आपका सोलह दिया गया है, तो अस्सी उत्तर प्रदेश लोकसभा में जो टोटल सीटें हैं आपकी टोटल अस्सी सीटें हैं, तो सी ऑप्शन यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। बहुत ही बार आपके पेपर में जो आपका ये आ चुका है। माघ मेला जो है किस दिन शुरू होता है भाई, क्वेश्चन नंबर सत्रह दिया गया भाई। माघ मेला की अगर हम बात करते हैं, अच्छा उत्तर प्रदेश में यहाँ पर देखिए क्वेश्चन, ये एक चीज़ और याद रखिएगा, लोकसभा अगर पूछा गया है तो राज्यसभा भी याद रखिएगा। राज्यसभा में जो सीटों की संख्या आपकी इकतीस है, ये पॉइंट जो याद रखिएगा। और सबसे ज़्यादा जो सीटें हैं लोकसभा की उत्तर प्रदेश में अस्सी, ये पॉइंट याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, माघ मेला जो किस दिन शुरू होता है, तो बच्चे याद रखिएगा माघ मेला जो है मकर संक्रांति के दिन जो आपका शुरू होता है, तो ऑप्शन नंबर ए साथियों यहाँ पर जो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, माघ मेला कब शुरू होता है भाई आपका, मकर संक्रांति के दिन। कवि संत कबीर का जन्म पालन पोषण जो आपका किस शहर में होता है भाई, संत कबीर की अगर हम बात करते हैं, इनका जो पालन पोषण आपका हुआ था, तो बच्चा याद रखिएगा इनका पालन पोषण आपका किस शहर में हुआ था, बनारस में, वाराणसी में हुआ था। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी साथियों जो है करेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल, इनका जन्म पालन पोषण बनारस में हुआ था। इनका जन्म हुआ था तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में, ठीक है, तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में हुआ था। इनका पालन पोषण जो है जुल्हा दंपत्ति ने किया था, ये पॉइंट याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, लखनऊ संगीत घराने की नींव किस उस्ताद के द्वारा रखा गया था भाई? लखनऊ संगीत घराने की बात हो रही है, ये नींव जो है किस उस्ताद के द्वारा जो है रखा गया था, तो बच्चा याद रखिए। क्वेश्चन उन्नीस की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर देखिए काफ़ी लोग के जवाब देखिए यहाँ पर देख पा रहा हूँ क्या आ रहा है भाई, गुलाम अली खान है, बिस्मिल्लाह खान है, अमजद अली खान है, कुछ फेमस नाम है, बट यहाँ पर याद रखिएगा बाथू खान जो काफ़ी फेमस नहीं है, बट यहाँ पर याद रखिएगा उस लखनऊ घराने की जो नींव है बाथू खान ने रखा था, तो बी ऑप्शन साथियों करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा। अमीर खुसरो द्वारा रचित कविता छाप तिलक सब छीनी, बहुत इंपॉर्टेंट है, छाप तिलक सब छीनी, ये किस भाषा में भाई, कौन सी लैंग्वेज में आपका ये पूछा गया भैया, छाप तिलक सब छीनी। इसकी अगर हम बात करते हैं बच्चा तो याद रखिएगा ये जो आपका ब्रज भाषा में, किस भाषा में लिखा गया भैया का, ब्रज भाषा में लिखा गया, तो ऑप्शन नंबर साथियों सी वाला जो दिया गया है करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, जितने लोगों ने यहाँ पर सी जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। जीएसटी में निम्नलिखित में से किस कर को सम्मिलित किया गया भाई, जीएसटी में किस कर को सम्मिलित किया गया है, GST which of the following tax was included.
तो भैया जीएसटी की अगर हम बात करें, जिसको वस्तु और सेवा कर के नाम से जानते हैं, इसमें चुंगी कर को भी जो है सम्मिलित किया गया है, ठीक है। एक प्रकार का राज्य कर है जो राज्य द्वारा ही लगाया जाता है और राज्य द्वारा ही वसूल किया जाता है, इसमें चुंगी कर को सम्मिलित किया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए साथियों यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। विश्व स्वास्थ्य दिवस जो आपका किस दिन मनाया जाता है भाई? विश्व स्वास्थ्य दिवस आपका कब मनाया जाता है? चलिए फटाफट जवाब जो देते हुए चलेंगे। इसका सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? विश्व स्वास्थ्य दिवस लास्ट ईयर आपके बीएड के एंट्रेंस एग्जाम में ये क्वेश्चन जो है पूछा जा चुका है सात अप्रैल को, ठीक है। विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को मनाया जाता है विश्व में, ये पॉइंट याद रखेंगे क्योंकि डब्ल्यू एच ओ की स्थापना इसी दिन हुई थी, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना है सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में हुआ था, इस वजह से सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। भारतीय डॉक्टर दिवस की अगर हम बात करते हैं तो एक जुलाई को मनाया जाता है। ये भी डॉक्टर्स डे की अगर आपके पेपर में आता है, डॉक्टर्स डे कब मनाया जाता है तो भाई एक जुलाई को जो है डॉक्टर्स डे मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, नियॉन लैंप का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था भाई? Neon lamp, Georges Claude, Samuel Colt, Martin Cooper, William Cullen. तो नियॉन लैंप की अगर हम बात करते हैं बच्चा तो याद रखिएगा इसका आविष्कार जो है किसके द्वारा किया गया था, तो यहाँ पर याद रखिए जॉर्जस क्लाउड ने किया था। किसने किया था भाई? जॉर्जस क्लाउड ने जो है नियॉन लैंप का आविष्कार किया था। तो ए ऑप्शन साथियों यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? जितने भी साथियों ने यहाँ पर ये जवाब दिया है वो लोग यहाँ पर करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, डॉट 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 एक ऐसी छवि है जो प्रायः फोरम और सामाजिक नेटवर्क में ऑनलाइन व्यक्ति का प्रतिनिधित्व करती है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, सभी लोग जवाब जो देते हुए चलिएगा। इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा भाई? देखते हैं कितने लोग यहाँ पर छब्बीस का सही जवाब देते हैं। यहाँ पूछा गया कि कैसी छवि है भाई, तो यहाँ पर साथ याद रखिएगा सेल्फी। आप सेल्फी लेते हो ना, तो एक ऐसी छवि है जो प्रायः फोरम और सामाजिक नेटवर्क में ऑनलाइन व्यक्ति का प्रतिनिधित्व करती है। तो सेल्फी आजकल बड़ा चल रहा है, चलन में है। मोबाइल उठाओगे, लड़कियां तो आजकल पाउडर बनाती हैं, पाउडर बना के सेल्फी लेती हैं। तो ऑप्शन नंबर बी साथ यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है। हाँ भाई, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पर स्थित जो है इंदिरा पॉइंट निम्नलिखित में से किसके निकटतम है? क्वेश्चन नंबर सत्ताईस दिया गया है। इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? तो भाई सत्ताईस में हो जाएगा इंडोनेशिया। अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है अगर हम बात करते हैं तो ये जो आपका इंदिरा पॉइंट निम्नलिखित देशों में से जो है किसके निकटतम अवस्थित है? तो इंडोनेशिया के निकटतम अवस्थित है। तो सी ऑप्शन साथियों यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए बहुत ही अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा। ब्यूनस आयर्स जो है किस देश की राजधानी है? कई बार आपको जो है बताया जा चुका है। ब्यूनस आयर्स की अगर हम बात करते हैं किस देश की राजधानी है, तो अर्जेंटीना की राजधानी। बढ़िया क्वेश्चन है भाई। ब्यूनस आयर्स जो आपका ये अर्जेंटीना की राजधानी है। इसके अलावा बोलीविया की बात करते हैं तो ये जो है इसकी राजधानी सुक्रे है। इसकी राजधानी क्या है? सुक्रे है। वेनेजुएला की अगर हम बात करते हैं तो इसकी राजधानी काराकस है। क्या भाई? काराकस इसकी राजधानी है। ब्राज़ील की बात करते हैं तो ब्राज़ीलिया, मैंने कई बार पढ़ा है, इसकी राजधानी क्या है? ब्राज़ीलिया है। तो ब्यूनस आयर्स जो है अर्जेंटीना की राजधानी है, ये चीज़ याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, क्या पूछा गया भाई आपसे यहाँ पर कि डॉट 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 राष्ट्रीय उद्यान में सबसे अधिक एक सींग वाले गैंडे पाए जाते हैं भाई। एक सींग वाले गैंडे जो है सबसे अधिक कहाँ पाए जाते हैं? उनतीस नंबर क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो सही उत्तर आपका हो जाएगा काजीरंगा, ठीक है। काजीरंगा की अगर हम बात करते हैं बच्चा तो ये एक सींग वाले जो गैंडे हैं सबसे अधिक यहीं पर पाए जाते हैं। असम में अवस्थित है, ये पॉइंट याद रखिएगा, असम में अवस्थित है, बिल्कुल सही बात है। यूनेस्को के विश्व जो धरोहर सूची उसमें भी सम्मिलित किया गया है, तो बी सी ऑप्शन यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। इम्फाल किस देश की राजधानी है भाई? इम्फाल की अगर हम बात करते हैं किस देश की राजधानी है? Imphal the capital of Manipur, ठीक है, इम्फाल जो है मणिपुर की राजधानी है। त्रिपुरा की बात करते हैं बच्चा, त्रिपुरा जो है राजधानी है अगरतला की। नागालैंड की बात करते हैं भाई, नागालैंड की राजधानी जो है आपका त्रिपुरा की राजधानी अगरतला, माफ़ कीजिएगा। <laughs> नागालैंड की बात करते हैं, नागालैंड की राजधानी कोहिमा है। इसके अलावा सिक्किम की बात करते हैं तो सिक्किम की राजधानी जो है आपकी क्या है भाई, गंगटोक है, ये पॉइंट याद रखिएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए साथियों करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा शहर कर्क रेखा से सबसे दूर है भाई? कर्क रेखा से सबसे दूर यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? तो भैया भारत में अगर हम बात करते हैं कर्क रेखा टोटल आठ राज्यों से गुजरता है। कौन कौन से? मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान, फिर गुजरात, इन राज्यों से होकर के जो है गुजरता है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं सबसे दूर किससे हो जाएगा, गांधीनगर गुजरात में पड़ता है, रांची झारखंड में पड़ता है, अगरतला त्रिपुरा में पड़ता है, भुवनेश्वर आपका उड़ीसा में पड़ता है। भुवनेश्वर अगर उड़ीसा में पड़ता है तो यहाँ पर भुवनेश्वर जो करेक्ट है, क्योंकि भुवनेश्वर के उड़ीसा राज्य से होकर जाता ही नहीं है, तो इस वजह से यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका डी दिया गया है भुवनेश्वर, यहाँ पर ये करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे कह रहा है कि हॉर्नबिल महोत्सव जो है दिया गया है निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है भाई? हॉर्नबिल की अगर हम बात करते हैं बच्चा किस राज्य में मनाया जाता है? हाँ, हॉर्नबिल, हॉर्नबिल एक पक्षी है जो आपने देखा होगा, और ये महोत्सव जो आपका नागालैंड में मनाया जाता है। कहाँ पे भैया? नागालैंड में मनाया जाता है। एक दिसंबर से लेकर के दस दिसंबर के मध्य में ये महोत्सव मनाया जाता है। और नागालैंड की राजधानी मैंने अभी आपको बताया कोहिमा है, ठीक है। पश्चिम बंगाल, सिक्किम, बिहार यहाँ पे नहीं मनाया जाता, ठीक है। बिल्कुल एक रंग बिरंगा पक्षी है आपका ये आ, क्या बोलते हैं हॉर्नबिल, उसी के नाम पर जो इस उत्सव का नाम जो है रखा गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपसे कह रहा है निर्माण के बाद आज़ाद हिंद फौज अंग्रेजी भारतीय सेना के विरुद्ध डॉट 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 क्षेत्र में कार्यवाही कर रही थी भाई। थर्टी थ्री है इसका जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा भाई? तो निर्माण के पश्चात जो आज़ाद हिंद फौज है इसकी अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा, देखते हैं कितने लोग। बलूचिस्तान है, सियाचिन है, सिक्किम है, इम्फाल कोहिमा दिया गया है। तो बच्चा इसका जो सही उत्तर आपका क्या होगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा इम्फाल कोहिमा। ठीक है, इम्फाल कोहिमा के आसपास लड़ा गया था जिसमें जापानी सेना को पीछे हटना पड़ा था। तो ऑप्शन नंबर साथियों यहाँ पर डी वाला जो है करेक्ट हो जाएगा। काफ़ी लोग के जवाब बी आ रहे हैं, गलत है भाई, डी ऑप्शन साथियों यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है भाई, महाराष्ट्र के पोला त्यौहार में किस जानवर की पूजा की जाती है भाई? महाराष्ट्र में एक त्यौहार होता है पोला त्यौहार, किस जानवर की जो है पूजा की जाती है? Which animal is worshipped in Pola festival? Singh, वृषभ, हाथी या सांप? तो भैया पोला त्यौहार की अगर हम बात करते हैं तो इसमें जो है वृषभ यानी कि बैलों को पूजा जाता है। ठीक है, बैलों को की पूजा की जाती है। कृषि आधारित ये आपका एक त्यौहार है। इस अवसर पर बैल दौड़, बैल सौंदर्य प्रतियोगिता का जो भी आयोजन जो है किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी साथियों यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है? चलिए एक एक लाइक की संख्या, लाइक की संख्या इतनी कम क्यों है बच्चा? लाइक की संख्या जो बढ़ाते हुए चलेंगे, बहुत गलत बात है भाई। लाइक की संख्या जो है बढ़ाते हुए चलिएगा। ये बहुत बड़ा हो गया, इसको सही कैसे करें? हाँ, ये मैं इसलिए कर दे रहा हूँ अगली क्लास का लिंक, क्योंकि अगली क्लास में आप लोग आते नहीं हो तो कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया, तो अगली क्लास में आना ज़रूर। अगला क्वेश्चन पहले देख लो फिर जाना। अगला क्वेश्चन देखिए, अभी क्वेश्चन है, भारत का संविधान भारत के न्यायवादी, भारत के संविधान भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति का अधिकार किसको देता है? तो भारत का जो महान्यायवादी होता है यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया जो होता है, उसकी नियुक्ति का अधिकार जो है किसके पास होता है? इसकी नियुक्ति का अधिकार राष्ट्रपति के पास होता है। ठीक है, अनुच्छेद नंबर 75 के तहत जो ये अधिकार इसको मिला है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कई बार आता है, अनुच्छेद नंबर 75। तो ऑप्शन नंबर बी साथियों यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए कह रहा है, भारत का मूल रूप संविधान डॉट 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 द्वारा हाथों से लिखा गया था भाई। The original constitution of India was hand written by. Thirty seven है जो सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा भाई? मैंने ये क्वेश्चन पिछले तीन दिनों में ये चौथी बार आपका मिल रहा है। ठीक है, ये क्वेश्चन अनअकैडमी सब में मिला दिया जाए तो तीसरी चौथी बार जो है मिल रहा है। तो प्रेम बिहारी नारायण रायजादा इनके द्वारा जो है, ठीक है, प्रेम बिहारी नारायण रायजादा, जितने लोगों ने यहाँ पर जवाब दिया भैया ऑप्शन नंबर सी वाला, वो लोग यहाँ पर करेक्ट आएंगे। बिल्कुल सही बात है, सी ऑप्शन साथियों करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए कह रहा है, हाँ, जब महात्मा गांधी को रेलगाड़ी से जबरन उतारा गया था तो वो दक्षिण अफ्रीका में कहाँ जा रहे थे भाई? आप सभी को पता है भाई, महात्मा गांधी को रेलगाड़ी से जबरन उतार दिया गया था जस्ट because वो ब्लैक थे। ठीक है, काले गोरे का भेद बहुत ज़्यादा होता था उस टाइम पे, अभी भी कम नहीं है। तो भैया वहाँ पे वो डरबन से प्रिटोरिया जा रहे थे। कहाँ जा रहे थे? डरबन से प्रिटोरिया जा रहे थे। तो उनको जो है रेल से जो है जबरन उठा उतार दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर साथियों यहाँ पर ए वाला जो दिया गया करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर कह रहा है, बस इतने ही क्वेश्चन है, बस कोई बात नहीं। तो अगली क्लास का लिंक नीचे कमेंट बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उस लिंक पे क्लिक करो, फटाफट आप सभी लोग जो है अगली क्लास में आओ। एक बहुत इंपॉर्टेंट आपकी जो क्लास है चलने वाली है। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद आप सभी का इस सेशन में जुड़ने के लिए।